Good morning students. Today I will start exercise 31 and in this exercise I will teach you how to represent the fraction on the number line. Number lines पर fractions को कैसे represent किया जाता है। Read the heading, represent each of the following fraction on the number line. आपको नीचे फ्रैक्शंस दिए हैं और इनको नंबर लाइन पर आपको रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले नंबर लाइन हम कैसे ड्रॉ करते हैं, तो हम पहले नंबर लाइन एक यूनिट की ड्रॉ कर लेते हैं और उस एक यूनिट में जो भी आपको FRACTION शो करनी होती है उसका हम डिनोमिनेटर देखते हैं। उसका डिनोमिनेटर क्या है, उसका जो डिनोमिनेटर होता है उस नंबर लाइन को हम उतने ही पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, यानी और उनके बीच की जो गैपिंग आती है वो फिर उसके डिनोमिनेटर के साथ आएगी। जैसे आपको पहले वन अपॉन थ्री का बनाना है, तो सबसे पहले हमने एक नंबर लाइन ड्रॉ किया like this. Number line draw करने के बाद ये तो हमारा लाइन का जो है पॉइंट है एक्स और ये वाई, इससे हमें कोई मतलब नहीं, आप चाहें तो ये शो कर सकते हैं, चाहें तो ना शो करें। यहाँ से हमने ड्रॉ किया, ये आपका ज़ीरो नंबर है। ज़ीरो के बाद में हमें वन यूनिट का नंबर लाइन ड्रॉ करना है, हमें वन अपॉन थ्री है और थ्री में डिनोमिनेटर थ्री है, तो हमारे जो लाइन सेगमेंट्स में जो हम इसको डिवाइड करेंगे उसमें जो गैप आएगा वो थ्री थ्री का आएगा। जैसे ये ज़ीरो है, फिर इसके बाद ये आपका होगा वन अपॉन थ्री, ये होगा टू अपॉन थ्री और ये होगा थ्री अपॉन थ्री। जहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर एक जैसे हो जाते हैं वहीं पर हम नंबर, नंबर लाइन स्टॉप कर देंगे। थ्री वन ज़ा थ्री, इसका मतलब क्या आ रहा है वन। तो जो ए पॉइंट है वो वन पर है, यानी ये ओ से लेकर ए तक क्या है वन यूनिट है, जिसमें आपको वन अपॉन थ्री दिखाना है। तो वन अपॉन थ्री पहले ही नंबर पे है, जीरो के बाद ये वन अपॉन थ्री है, टू अपॉन थ्री है, थ्री अपॉन थ्री है, तो वन अपॉन थ्री यहीं पर ही। तो जीरो से लेके ओ से लेके बी, जो पॉइंट हमें दिखाना है उसको हमने बी दिखाया, तो ओ बी किसको शो कर रहा है वन अपॉन थ्री को। इसको हम लिखेंगे here O A equal to one unit, O से लेकर ए तक वन आ रहा है, किस तरीके से, क्योंकि ऊपर भी थ्री हो जाएगा, नीचे भी थ्री हो जाएगा और थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा। तो O A equal to one unit आ रहा है ऑफ एक्स वाई, एक्स और वाई पर खींची है, in which each part represent, हर एक पार्ट ओ से लेकर बी तक का पार्ट वन अपॉन थ्री दिखा रहा है, बी से लेकर दूसरा पार्ट ये भी वन अपॉन थ्री है, यहाँ से लेकर यहाँ का पार्ट ये भी वन अपॉन थ्री है। तो each part represent one upon three, तो ओ बी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है वन अपॉन थ्री। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, जैसे आपको फोर अपॉन सेवन का ड्रॉ करना है तो डिनोमिनेटर में क्या है सेवन, इसका मतलब पार्ट्स में कितने का गैप होगा seven seven, one upon seven करके गैप होगा आपका। तो सबसे पहले हमने एक लाइन ड्रॉ की एक्स वाई, जिस पर ओ पॉइंट एक मार्क किया, तो ये हो गया आपका ज़ीरो, इसके बाद one upon seven, two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven, seven upon seven. जहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर एक जैसे हो जाएँगे वहीं पर हम रोक देंगे। तो सेवन अपॉन सेवन ये आ गया वन, यानी ओ से लेकर ए तक अब कितनी हो गई वन यूनिट, ओ से लेकर ए तक कितनी हो गई आपकी वन यूनिट। तो here O A equal to one unit of X Y in which each part क्या रिप्रेजेंट कर रहा है वन अपॉन सेवन देखिए, one upon seven, two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven seven तो ईच पार्ट आपका क्या शो कर रहा है? वन अपॉन सेवन तो यहाँ पर ओ बी क्या रिप्रेजेंट करेगा? फोर अपॉन सेवन कैसे देखिए, one upon seven, two upon seven, three upon seven और फोर अपॉन सेवन यहाँ तक आ गए तो फोर अपॉन सेवन हो गया। तो ओ से लेकर बी तक क्या शो कर रहा है? Four upon seven. Now come to the next question. Seven upon nine आपको ड्रॉ करना है तो हमने फिर से एक लाइन ड्रॉ किया और ओ ये है। इसके बाद इसे ये हो गया zero, one upon nine, two upon nine, three upon nine, four upon nine, five upon nine, six upon nine, seven upon nine, eight upon nine, nine upon nine. फिर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर एक जैसे हो गए, यानी ओ से लेकर ए तक वन यूनिट हो गई। और आपको क्या शो करना है? सेवन अपॉन नाइन। तो सेवन अपॉन नाइन कैसे करेंगे? One upon nine, two upon nine, three upon nine, four upon nine, five upon nine, six upon nine, seven upon nine. ये आ रहा है आपका सेवन अपॉन नाइन। तो बी नंबर पर आ गया, यानी ओ से लेके बी तक क्या शो कर रहा है? सेवन अपॉन नाइन। इसके बाद सिक्स अपॉन इलेवन, यानी अब हर पार्ट में वन अपॉन इलेवन का गैप होगा, तो हमने जीरो से कंसीडर किया। One upon eleven, two upon eleven, three upon eleven, four upon eleven, five upon eleven, six upon eleven, seven upon eleven, eight upon eleven, nine upon eleven, ten upon eleven और eleven upon eleven. Numerator denominator एक जैसे होगा ए पर, यानी ओ से लेकर ए तक कितना हो गया? वन यूनिट। और इसके बाद में आपको सिक्स अपॉन इलेवन दिखाना है, तो one upon eleven, two upon eleven, three upon eleven, four upon eleven, five upon eleven और सिक्स अपॉन इलेवन, यानी ओ से लेकर बी तक fraction six upon eleven show कर रहा है। अब देखते हैं नेक्स्ट टाइप के questions. In each of the number line given below, आपको इस बार नंबर लाइन दी है और FRACTION पहचाननी है। O A line segment of length one unit, यानी ओ से लेकर ए तक वन यूनिट है, तो कह रहे हैं write the fraction represented by O B. O B के थ्रू क्या FRACTION रिप्रेजेंट हो रहा है ये आपको बताना है। तो टोटल हम देख लेते हैं कि टोटल पॉइंट्स कितने हैं, one two three four five six seven. तो टोटल पॉइंट्स पहले आप गिनेंगे ओ को छोड़कर, one two three four five six seven, तो टोटल पॉइंट सेवन है, टोटल आपके डिनोमिनेटर में आएंगे। अब बी पर जो पॉइंट है यहाँ तक काउंट करेंगे तो one two three four, B पर क्या है फोर, यानी ये FRACTION शो कर रहा है आपका फोर अपॉन सेवन। इसी तरीके से और क्वेश्चन देखिए, पहले ए वाले गिन लेते हैं, वन यहाँ से one two three four five six seven eight, तो ए पर नंबर पर आ रहा है आपका एट। अब बी वाले गिनेंगे तो one two three four five, यानी ये FRACTION क्या है फाइव अपॉन एट। इसी तरीके से ये देखेंगे आप one two three four five, क्या है फाइव। अब बी पर देखिए तो वन टू थ्री, बी पर क्या है थ्री, यानी ये FRACTION क्या है थ्री अपॉन फाइव। सबसे पहले ए तक काउंट करेंगे कितने आ रहे हैं, जो ए होगा वो डिनोमिनेटर में आएगा, जो बी वाला होगा वो न्यूमरेटर में आएगा। इस तरीके।